राम राम भाइ सारान है मेरा नाम रविंदर है और मैं हर्याना से हूँ और फिलाल मैं UK में डार्लिंग्टन सिटी से बात कर रहा हूं और गाइज यह मेरा पहला वीडियो है I hope आप सभी लोग इसको सपोर्ट करोगे इस वीडियो में मैं जो आपको बताने जा रहा हूं वो बस आपको फोलो करना है एक्चली मैं अभी फिलाल वोडा फोन का यह ले वाई वोडा फोन का सिम यूज कर रहा हूं आप इंडिया से आओ तो एक बार आपको कस्टमर केर में फोन करके और उनको इंटरनेशनल सर्विस एक्टिवेट करने के लिए बोलना है वो भी इसी लिए अगर आप वो एक्टिवेट नहीं कराते हों आपको 99 रुपीज पर मंत का जो चार्ज है आपको वो लगेगा इधर बंतली जो कि वोडा फोन अप्लिकेशन जब आप उपन करोगी तो अधर आपको इसकी डिटेल मिल जाएंगी गाइस हवा चल रही बहुत देज बस मैं कोसिस कर रहा हूं यह वीडियो कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद सर्विस वैलिडिटी रिचार्ज होता है इंडिया में भी हम नॉर्मल जो कराते हैं बस की बई नंबर एक्टिव रहें तो वो ही आपको इधर कराना है अभी वो चाहे वो 49 का हो या सर्विस का मिनिमम जो मंतली है 24 28 देज के लिए वो आपको इसमें कराना है उसके अलावा आपको इसमें कुछ कराने की जरूरूरत नहीं है बिकोज इसका बहुत एक तो बहुत अच्छा नेटवर्क है इसका और इसमें उसके बाद आप कि ओटीपी रिसीव कर पाओगे इंकमिंग कोल के आपके चार्जिज जो की एक जो मैंने आपको भी थोड़ी दर पहले बदाया कि वोड़ा फोन अप्लिकेशन में आप जब देखोगे तो उसमें डिटेल आपको मिलेंगी कि सीवन जो भी चार्जिज आइंकमिंग के अब अब बस इसमें आप ओटीपी आप रिसीव कर सकते हो फ्री आउटगोइंग के चार्जिज वो कि सब कुछ उस अप्लिकेशन पर शो कराएगा तो यह वीडियो बनाने का मेरा यही मक्सक था कि जो आप लोग मेरे की जैसे मैं भी था उदर मैं भी टेंशन में था कि मेरा जो नंबर है वो हर जगे पे रेजिस्टर था और मुझे बस ओटीपी के ट्रांजेक्शन के लिए ओटीपी के लिए चाहिए था जैसे कि जीमेल आइडी होगी अपनी कोई भी आइडी जहां पे भी मेरा जहां भी हमारा नंबर करा हैं हम घर पे छोड़ें क्योंकि मैंने सोचा एक बार की घर पे छोड़ देते हैं घर पे छोड़ दूंगा अगर इधर नहीं हो पाया तो लेकिन उसमें भी एक रिस्क होता है कि मान लीजिए टाइम पे ओटी पी आता है तो घर वाले बीजी हूँ या हमें पेमेंट करनी हो तो नहीं हो पाता ना तो यह सब कुछ फेस करना पड़ा कि वही मैंने बहुत रिक्वेस्ट भी डाली यूटूब पर कि जो इधर लोकल मतलब इधर पहले स्टूडेंट्स थे या जो भी इधर के कोई यूटूबर्स हैं तो की कोई ऐसा वीडियो कमेंट किया मैंने की कोई ऐसा वीडियो बनाए कि जिससे जो इडिया से आ रहे हैं उनकी हैप हो पाए तो पता नहीं वह कमेंट इतने ज़्यादा थे कि वह रिपलाइब किस कुछ राता मैं कि कास कोई ऐसा वीडियो तो मैं उस टाइम पे जो कस्टमर केर में कोल कर रहा था सभी कस्टमर केर में कि भाई मुझे ऐसे इतने दिन के लिए मैं इस कंट्री में जा रहा हूं और क्या रिचार्ज कराना पड़ेगा कितना मेरा बिल होगा मंतली तो उन्होंन कराने के लिए क्यों दे ठीक है और यह तो है कि एक मेना दो महिने के लिए जैसे कि हम ट्रेवल करते हैं तो भी चले तो बंदा सोचे कि वह चले दो महिने की बात है तो यह सब कुछ था तो बस आप यह चीज ध्यान रखना इंडिया से निकलते टाइम आपको बस इंडिया के नेटवर्क में हो तो उसी टाइम पे चाहिए एक दिन दो दिन पहले या कभी भी क्योंकि मेरे साथ तो ऐसा हुआ था मैं जब आया तो मुझे पता नहीं था कोई बताने वाला नहीं था तो बस मैं घाडी में था तो उस टाइम पे मैंने जब रस्ते में कोल किया उनके पास तो एकटिवेंट हुआ उसके बाद भी मैंने कस्टमर के में मैंम उन्होंने सपोर्ट किय उन्होंने अपना क्थी आफए अभी आपका ऩिया है अब बस जो भी कंपनी की तरफ से जो से वीश होगी वह आप उसका चारह आपको श्य आप अभी इंडिया से निकलने से पहले आपको बस यह कर रहा है जो मैंने अभी आपको बता है वो फोलो कीजिए आप और आपकी यह प्रोब्लम सोल हो जाएगी और आप अपने नंबर को इधर रख सकते हो और मैं आपको अभी दिखाता हूं कि देखो दूसरी चीजी है कि क ऐसा फोन यूज कर सकते हैं जैसे कि चोटा फोन है हमारे पास यह सब्सक्राइब कोई फोन है नहीं अभी मार्केट में यह सब्सक्राइब यह देखो यह double SIM का है मैं अभी आपको दिखा इदर messages आप देख सकते हैं और यह inbox में अभी messages हैं जो वो सबी messages आप इदर देख सकत जो की देखो जो भी बतलब OTP है या Gmail से related तो भाई अभी मैं घर पर आया हूं उस टाइम पर बार स्टार्ट होगी थी अलकी और हवा भी काफी चल रही थी तो अभी मैं मैंने सोचा कि चलो घर जागे मैं एक बार अच्छे से आपको फोन दिखाता हूं कि उसमें जो SIM है व हाँ यह देखिए Vodafone UK क्योंकि यह मेरा इंडिया का SIM है तो अभी इसने Vodafone का जो नेटवर्क है यह बहुत जादा स्ट्रॉंग नेटवर्क है यह और इसमें आप इन बोक्स में आप अपने मैसेजेज जो भी हमें वहाँ पर रिसीव होते हैं इंडिया के तो ऐसे ही आपके सभी मैसेज आपको रिसीव होंगे जैसे बैंक के OTP अगरा वगरा यह कुतम मिना रखा है भाई यह तो कहीं पर भी चले जाओ यह तो साथ छोड़ने वाले हैं तो वही यह सब था वीडियो में बाकि आप लोगों को जो भी कुछ भी पूछना हो इससे रिलेटर या किसी भी जो भी आपका क्वेस्चन हो तो आप मुझसे पूछिएगा जरूर अभी कोज मैं बहुत एकसाइटिड भी हूँ और मैंने अभी अभी बजस्ट यूडूब पर वीडियो मेरी पहली वीडियो है यह तो मैं वेट करूँगा आप लोगों की कमेंट का और जो भी आपके मन में डाउट्स हो यहां यूके में किस की बीचीज को लेकर तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और सिम के बारे में मैं आपको नमबर के बारे में एक बात और बताना चाहूंगा जो अप्लिकेशन है वोड़ा फोन की उस पे आपको मेन्यू में इंटरनेशनल रॉमिंग में जाके और नीचे जब आप देखेंगे तो उदर कुछ ऑप्शन मिलेगा जैसे पहले तो आपको इंटरनेशनल का जो उसमें ऑप्शन में जाने के बाद एक प्रोसेड विद वन कंट्री सम ऐसा कुछ मिलेगा तो उस पे क्लिक करके युनाटिट किंडम सेलेक्ट कीजिएगा फिर उससे नीचे जब आएंगे तो स्टेंडर रेट तो स्टेंडर रेट आप पे आपको क्लिक करना है उदर आपको सब कुछ हम बताएगा कि जो स्टेंडर रेट हैं उसमें आपको क्या बेनिफेट्स हैं और अगर आप कोई भी पैक्स इंटरनेशनल का आई-र का एक्टिवेट नहीं कराते हैं तो नोर्मल आपका क्या कितने क्या सर्विस आपको मिलेगी तो उसमें 99 का एक नोर्मल जो मैंने जैसे भी आपको पहले वीडियो में बता आता वो सुब कुछ आप उदर देख सकते हैं और गाईज और अभी ठरन स्टार्ट हो गया है मैं बाहर अंदेरे में आके ट्राय किया कि यह जो लगता कि लिए तो चाये नहीं होता तो इसकी बैटरीय तो सबसे ज्यादा चलती है चोड़े फोन जो होते हैं तो इसमें आप सिंपली इंडिया से लेके हैं तो इंडिया से भी लेकर आ सकते हैं अपना और इदर भी पर्चेज कर सकते हैं और अउनलोक्ड होना चाहिए फ अगर जो भी इसमें आपको लगा है कि हाँ वीडियो में भाई ने मैंने पोत कि है यार पूरा दिन आज इसी में निकल गया और अभी तो मैं इस चीज का जो हमें इस सेलूशन नहीं मिल पाता और कोई भी जो भी रिलेटिव सोते हैं मुश्टली तो रिलेटिव सोती नहीं है होते तो उनको भी पता नहीं होता क्योंकि ऐसा अभी तक मुश्टली दर जितने भी मैंने देखा था जो स्टूडेंस आए थे इदर और जो जिनके साथ मैं रहता था तो वो भी क्या उन्होंने क्या किया किसी ने तो इसी वज़े से अपना जो सिम था इसी वज़े से उन्होंने अपना SIM इंडिया में छोड़ दिया, कोई लेके आया तो उन्होंने एक महीने के बाद वो SIM बंद हो गया, क्योंकि रिचार्ज की वज़े से उनको अच्छे से नहीं पता था, लेकिन कुछ होते हैं temporary number, जो हम छोड़ सकते हैं, कुछ होते हैं ऐसे क इंडिया में ही होता है कि हमें manage करके आना पड़ता है उदर से, लेकिन मैं ये number अपना साथ में लेके आया, क्योंकि मैंने कापी try किया था, तो एक confidence थोड़ा बहुत हुआ कि हां बही 99 है और ज्यादा cost भी नहीं है, तो आफकोस ये अपना activate रहेगा OTP के लिए, तो अभी आप जब भी आएं तो ये सब आने से पहले अपना fix कर लें और गाइज अगर आप लोगों को कुछ भी पूछना है तो आपका भाई इधर है, आप पूछ सकते हो, मेरा पहला video है और आप कमेंट में भी पूछ सकते हो मुझ से, जो भी मुझ से help होगी, जितना भी मैं कर प सारे question होते हैं हमारे mind में, हिदर के भी आपके mind में question है, इस sim number को लेकर या फिर कोई भी other topic पे आपको अगर कोई video ऐसी information चाहिए तो आप प्लीज आप comment में लिखिए और comment करिए, मैं उसके उपर video बनाऊंगा और अच्छे से उसके बारे में आपको बताऊंगा, मुझे help मैंने जितना try किया, इधर मुझे help मिले, तो मेरे इतने contacts नहीं थे, हम जितने भी इंडिया से आते हैं, mostly किसी किसी के contacts होते हैं, नहीं तो contacts इतने नहीं होते, जब हम इंडिया से आते हैं, तो उस time पे नहीं जगह है, नया देश और नए लोग, सब कुछ नया, तो हम excited भी होते हैं, और कुछ हमारे इमन में question होते हैं, उनका हमें कोई relative नहीं होता, तो हम डाउट होते हैं, क्या लेके आए, क्या हमें करना चाहिए, क्या नहीं, सब कुछ, तो मुझे बड़ी कुशी होगी, अगर मैं ये सब आप लोगों के लिए कर पाऊं, by my life.